असलाम अलेकूम आज हैं बनाने वाले हैं चिकन वाइट पुलाव की रेसिपी जिसे बनाने के लिए एक चमश मैंने लिया है अखा दनिया, सौफ, जीरा, काली मेश, तीन लॉंग, दो छोटी हरी इलाइची, एक छोटा सा जाइफल का तुकडा, बड़ी इलाइची और इसको पीसेंगे मिक्सर में, इसको भूना हुना नहीं है बस डायरेक इसी तरीके से दरदरा पीस लेना है तो मैंने एक बरतन ले लिया है जिसमें हम पुलाव बनाएंगे उसमें मैंने दो बड़े चमश तेल दाले है तेल गरम होने के बाद खड़े मसाले अट करेंगे त प्याज को दून नहीं करना है बस हलका सा खचा पका रकना है देखे सौफ्ट हो चूकी है बस इसी तरीके की प्यास हमें चाहिए अब हम इसमें आदा किलो चिकन एट करेंगे चीकन के साथ हमें इसको सोटे कर लेना है प्यास को और इसी के साथ-साथ हम इसमें अदर उनके साथ हम चिकन को अच्छी तरीके से भून लेंगे इसको अच्छे से भूनना है इसका कच्छापन खतम होने तक और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कीजिए और बैल बटन को जरूर दबाए देखि टेस्ट के हिसाब से भी नमक एड़ कर सकते हो अब इन मसालों के साथ चिकन को हम थोड़ा सा भूनेंगे तो दीके थोड़ा सा 2-3 मिर्ट के लिए मैंने भूना ठीके मसालों का कच्छापन खतम होने के बाद मैंने इसमें दही एड़ किया आधा कब हम इसमें दही एड़ क कुछ इसमें जादा इंग्रीडेंट्स भी नहीं है सिंपल ही इंग्रीडेंट्स और सिंपली रेसिपी है पर खाने में बहुत टेस्टी है आप इसको जरूर बना कर ट्राइ कीजिएगा दही और हरा धन्या कट करके डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे दो मिनिट पकाएंगे दही के साथ अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी एट कर रही हूं आधा ग्लास के करीब पानी एट करेंगे और इसको हमें कवर करके रख देना है लोव फ्लेम पर दस मिट के लिए तकि चिकन हमारी अच्छे से कुख हो जाए दीखे चिकन पक चुकी है, दस मिड़ हो चुके है, अच्छे से गल चुकी है अब मैने एक ग्लास चावल लिए है तो दो ग्लास में इसमें पानी एट करूँगी पानी एट करने के बाद हमें इसमें फुल फलेंपर उबालाने देना है बासमती चावल अगर आप जब भी बना रहे हो तो इसमें जादा पानी एड नहीं करना होता है वरना चावल आपके चिपचीपे हो जाएंगे गर जाएंगे खड़े खड़े और लंबे लंबे नहीं पकेंगे तो देखे आप मैं इसमें चावल एड कर रही हूँ एक ग्लास मैंने बासमती चावल लिया इसको आदा घंटा मैंने भीगा कर रखा था चावलों को डालने के बाद इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले वगेरा अच्छे से मिक्स हो जाए और इसको फूल फ्लेम पर हम पकने देंगे इसका पानी जो यह सुखा लेंगे देखे फूल फ्लेम पर इसके पानी को पूरा मैंने सुखा लिया देखे पानी अच्छी से सुख चुका है अब flame को एकदम low करना है और इसको दम दे देना है cover करके 10 मेड हम इसको दम दे देंगे तो देखे friends 10 मेड हो चुके है और माशाला हमारा white पुलाओ जो है chicken का बहुत ही tasty बना है आप देख सकते हैं कि चावल हमारे कितने खिले खिले और कितने अच्छे पके है और माशालला बहुत ये अच्छी खुश्बूवे आ रही है इस वक्त आप इसको जरूर बनाएगा आपके घर में सब आपकी तारीफ करेंगे जब आप ये पुलाओ पकाएंगे तो मैं आपको इसको सर्फ करके बताती हूँ डिश में तो हमारा मज़ेदार सा चिकन वाइट पुलाओ बनकर रेडी हो चुका है फ्राई की वी प्याज इस पर डाले और खाएं बिना फ्राई की वी प्याज का इसका मज़ा नहीं आएगा तो अगर वीवर्स आपको में रेसेपिस पसंद आती है तो लाइक शेर और करें, आला हाफिज